नमस्कार दोस्तो मैं हूँ जय प्रकास और आप देख रहे हमारा यूटुब चेनल विस्क्रमार्टो सेंटर दोस्तो आज आए मेरे पास जूपीटर जूपीटर इसमें वारिंग का फाल्ट इसमें जो है बारबार फ्यूड आ रही है तो दोस्तो इसका जो फ्यूड आ ने प्रोल्म तो मैंने सोल कर दिया है पर मेरे पास जो हमारे व्यूवर है उनका बार-बार कमेंट आ रहे थे कि जूपीटर की फुल वारिंग की के स्टुड़ी डलो फुल वारिंग की फुल वारिंग में कौन सा तार कांप चाता है क्या काम करता है तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में फुल वारिंग डिटेल देने वाला हूं तो दोस्तों मैं इस जो हमारा जूपीटर है यह इसमें वारिंग में चार वीडियो में कवर करूँगा क्योंकि एक वीडियो में फूल वाइरिंग की डिटेल दो ठीक है फ्रेंट्स तो दोस्तों मैं पहले बता दूं जो पहले जो हमारी वीडियो है वह सबसे पहला हमारा इगनेशन जो स्पार्क होता है स्पार्क पलस हमारा बैटरी चार्जिंग यह सरकट अपर समय कंभाइन है एक दूसरे पर ठीक दोस्तों और तीसरी वीडियो होता स्पार्म वीडियो तो इस जो हमारी वीडियो का कितने लंबी होते है रहिए बताओ इस भीडियो के नंदर तो वीडियो पूरी देखना एकड़ कर दो आक्वार का वायर का कर दो कि mother हर वीडियो के लाश्ट में हमारे पास क्या-क्या फाल्ट आता है कहां से आप चेक करें अगर यह फाल्ट आया तो आप ऐसे चेक करें मतलब पूरी डिटेल दूंगा इस वीडियो के अंदर तो वीडियो का बिल्कुल स्कीप ना करें पूरा देखें तभी आप समझ के फिलडियो नहीं होए वा रिंग का तो आपका यह मतलब वीडियो देखना प्याखार होगा तो कॉन्साइप लिए तभी वीडियो दोखे हुए ठीक है दोस्तों तो स्टार्ट करता हूं मैं वीडियो यह मैं वैसे वैञ्दी कर दिये हैं वाइरिंग खिलवा रखी है इसकी सारी काट रखी भाइरिंग यह दिखो इदर यह सारा हीसकी वारिंग इस्की सीरेयED require 谢 इस lay यह द्हूरा रखी है तो लिएक के इस तार के बार हम दिखा हूँग आपको ठीक है मैं स्टार्ट करता हूँ विडियो को I kok darkness like इसके लिए देखो ठीक है फ्रेंट्स ये सारी वारिंग उन्हें बिल्कुल उपन कर रखी है एक एक तार की नोले दूहां दोस्तों इस वीडियो के अंदर आप तो दोस्तों स्कीप मत करना है वीडियो को आप से रिक्वेस्ट है अगर आप स्कीप कर दोगे तो इसका जो व हमारे यह टीस यह स्कूटी है टी इस बाइक है शूट इंदर ऊप्वाइद उसके अंदर वाएद टीस इसकी तर फूल-फोम होती दोस्तों ठ्रांस्ट्रेटर कंट्रोल इगनेशन जो जोस्तों यह एमारा वेस्ट में और 7 में दोस्तों में रिप्ट्रा इसको तो यह क्य यूनिट का प्लस तो हुटता है स्पार्क देता है सेही प्रोशीजरिलिसमें इस में थोड़ा भीन है इस मैं दिखा जिएताucha क्या थीजिए यह फिरेंद लॉफटी सब्सक्राइब करेंगे मल्टी मीटर से करेंगे दोस्तों 12.78 मतलब हमारा जो इगनेशन क्वाल भी 12 वोल्ट होती है साथ में आउट्पूट आउट्पूट होती है दोस्तों यह जो बिल्ली कुलर के तार है यह आउट्पूट है टीरिंटी यह से साथ में समय अर्थ का काम दोस्तों इसमें हमारा जो अर्थ का काम नहीं पड़ता ठीक हैं फ्रेंस हमारे डिसी जो सरकित होताई जिसमें एर्थ और सात्में आउट्पूट जो एक वायर जाता है ठीक्गेenst यह होता है प्रेंस्ट इस स्टावश्यों निय तो यह वायर कॉंक्कों से हैं पूरी हरे एक बार की डिटेल दूँ आख ठिक दोस्तों पेले स्टार्टिंग कर लेते हैं मेन मेन वायर से तो दोस्तों जो सबसे पहले जो स्टार्ट होता है हमारा ड सी सर्कुिट घर क्या उस्ती इम बने बने हैं इसको 12V पोचते हैं TCI को उसके बारे मैं आपको डिसकस करूँगा ठीक है दोस्तों कहां से कौन सा तार गया हुआ है वह पर डिटेल दूँगा दोस्तों ठीक है कि तो से पहले हम स्टार्ट करते हैं 12V से मतलब इसके जो चार्जिंग सर्कुट से कि दोस्तों यह हमारे जो मेगनेटों से निकले हुए वायर है इसमें तीन निकलते हैं अंदर से एक तो अर्थ एक लाइटिंग एक चार्जिंग तो लाइटिंग की डिसकस अगले नेक्स्ट वीडियो में करूंगा सबस्ता है क्योंकि यह वीडियो ज्यादा लंबी हो जाए कि दोस्तों यहां पर आगा ठीक है तो मारी जो इस सोकेट के अंदर है है अर्र की अ अधिक फ्रेंट्स जो मारा मेंगनेटों से अंदर कोयल पेट से आता है इस्टार प्लेट भी बोलते हैं तो सुद्धा जो एक वायर यहां पर आगा दोस्तों यह मारा आराइट के इनपूट मतलब अंदर चला गाए दोस्तों ठीक है दोस्तों उसके बाद जो हमारा कि श्में के बाद हमारा ऐंट करता है प्रक्त सप्लाई करता है यह वाइर हमारा जाता है क्या खाता हूं जो जो एक पर आण्ड कवांच मुक्त तक Vide souha會 कि डॉस्तों दोस्तों सात मैं पिछे गया हुआ है जो कि पिछे लेगा ह solo यह मारा बैटरी चैनला है जो निक कшего हो था गर्ता है यह होता है यह वोक्स है कि ऄयो वोक्स है भूल से उता हुए इसमें स्युत लगया साथ ने आरा यहां से ऐस ऋक्ट लगरती है एक तिक है ठ्म biz तर्ड मतलब हमारा जो चार्ड ज्मिं का तार है कि यह मेइद वायर है कि कि एन तो कि मियनास्ट लगती है कि यहां और था को नला झांब रहां चुने को आटोपगे जो अनुट की यहां मेधिक अग slippy फाल्ट डाता दूस्तों हमारा यह हैं अमारा जो फार्ट दोस्ताट एंस आपको कि यह में बहुत हम तो आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर देखो हमारे जो ताद दो तार गई हैं यह रेड़ वायर एक तो दोस्तों अब देखो दोस्तों मैं खेच की दिखा देखो लगस्तों को देखो डिखो यह दूसा तार हमारा दोस्तों चारजर गहाई यह आउट्पूट निकला भुए यहां पर दीसी यह दूसरे तार जो मएड पूट है कि यह दोस्तों इंपूट है आप यह देखा वेटा है कि यह तो मारा इनपूट है यह रेड़ पर वाइट लाइन दोस्तों फड़ा कली रहा धूर रखिए हो रेड़ वाइट लाइन है यह मारी मेंगनोट से आई होगी है अरी इसमा आते हैं एसी वोल्ट ठीक है दोस्तों तरह इस चीव द्याना देहना दोस्तों फ्यूज वड़ाने अफवाल्ट आया था को मैं दिखा दूँ इसमें क्या फोल्टाया था हिसमें जो मारा ये वाइट ढूंआ से तार यह यह ये यलोग पर रेड़ ड़ा पस में चिप गया था गरमोंके तो यह फ्यूज वरूड आ रही थी दोस्तों और यहां तो यह लाइटिंग की है, जो एड़ लाइट काम करती है, इसके बारे में बाद में डिसक्स करूँ है, पहले हम जो इगनेशन और चार्जिंग की बात कर लें, क्योंकि दूसरे से कंबाइन है, इसलिए में इसके बात कर रहा हूं, तो यहां से भी अफ्तार चरशते हैं, यह तो उमारा इसमें जगा स्पार्क यहां पर आ रहा है, वाइट लाइट में इससे आउटपूट ओरने के यहां पर इसमें आना चाहिए, आउटपूट बिसी, 12 वोल्ट, और यह तार सीधा जाता हमारा, सीधा तर ओते वी यहां से, आते वे एक यह तार आगे दोस्तों, य यहां आती है दोस्तो, उसके बाद दोस्तो हमारा यहां से, दो तार और गई है दोस्तों यह दोर वाइर गई भी हैं, हमारे हंडलओक पर दोस्तों, यहां लिए, यह दोको फ्रेंट्स, ही इस यह दो मारे दोनों वायर यहां से इखटे होके अमारे इस पर ढ़के लोग प्राय है तो अब हैंडल लोग क्या करता है दोस्तों कि अधो वायर आने के बाद हमारा एक तो जाता है हमारा इस जैसे हम स्वीच ओन करेंगे यहां से डिस्टिट्रिबूट कर देगा जैसे हमें श्रीचोन करructor क्योंकि नाटें करते नेगां। इन दोनों टारों में प्लास आर्टी का प्लास स्टन इस से प्लीचोन करेंगे तो उसे । आर्टे काें टार बाटरी अमारे किनेक्शन गर movement दिशिबुट होके कलंट एक तो इस वायर मा जाएगा ओर इंग में और दूसरा आज एगा बलेक और रेड कि ये बलेक और रेड वायर दोस्तो लेक वायर के बताता हूं है ये मारा जाता सिधा सीग आ ही सपे है तो यह देखो दौस्टव टिखताम आपको इधर लिया एंडलोक से दोस्तों हमारा सिधा ये टीसे यूनिट पाए हुआ है मतलब हम जैसे स्विच ओन करेंगे तो हमारा करेंट डिस्टिबूट होगे यहां इसको प्लस मिल जाएगा तो हमारा जो सीड़े टीसे यूनिट है वो स्पार्क पैदा करेंगा ठीक है दोस्तो यह मिल गाए मतलब हमारा कारेंट डिस्टिबूट हो गया यहां से प्लस रानतों अगर अमरा इंग संव नहीं आ तो हमने सबसे पहले जो यहां पर इस तार में जो ब्लेक रेड़े हैं इसमें हमने स्पार्क चेक्रना मतलब इस पार्क आर्ग नहीं आ रहा वायरे से लगा के यहां वारा इस पार्क आना चाहिए 12 वोल्ट बैटरी के ठीक है दोस्तों अच्छा कई बारा यह हमारा माइनस का तार मतलब नेगेटिव यह नेगेटिव कई बता तूटिका तो भी हमारा स्पार्क नहीं पार्णा नेगेटिव चेक करना है ठीक है दूस्तों हुरू ऑर अदि और दोस्तो यह हमारे इसके बाद दस्तो जो अगर मालें हमारा यांपा प्लस्ट बैटरी यह प्लास भी है अगर ब्रॉबिंग करने में होने हैं उसमें हमने एक मल्टी मीटर की अश्रता पड़ेगी यह मारा मल्टी मीटर है इसमें कम सी यह दाइस तीन-चास ओर पर आता है दोस्तों यह प्रचेज कर लें आप अगर आप उन्हें वारिंग की पूरी सीगना सब्सक्राइब तो ओम के पास लें पड़ा है जाम ओम चे हैником देको दोस्तों भॉने GAS राउन्ड होते हैं 2020 के तबढ़ाहिए सब्सक्राइब युजियों होता है जो कि यह अती है कई बार यहां से भी तार तर्ट्र जते हैं दोस्तों कि आहां तार तूट जये Missouri से तार्ट तूट है यहांत कि दम आहिम आए गात कि जो हमारा समय है अलेट और मेरा कर वह नहीण है अचिकार फेंस कि यह हो गया दोस्तों अच्यज़ दोस्तो अब यह है कि है अब दुस्तों यह बता हुआ को अच्छा दोस्तों एक चीज़ और बताएता हम आपको अगर हमारा यह आप है अरा है हमारा यह पर पूरे बे हैं ओ में पुलसर कॉयल में कि अरुमारा यहां प्लस भी आ रहा है ठीक है तो उसके बात दोस्तों जो चेक करना है अनुच कोईल यह जो टीसीए उनिट अध्यास इन में से एक कोई सनकोय आइटम खराब होगा वा आपने लगा करना पड़ेगा तभी पता चलेगा या थे टी सीट यह साथ में या या इगनिशन कोई यह एक कोई सनको से एक चैंज गरवाना पड़ेगा ठीक है फ्रेंड्स तभी हमारा जो समस्या यह सोल होगी औ प्रेंब करें आप पता है तो जो हमारे मीटर में है यहां से उजाती है अब celebrations हमारे जो सीगनल लेंट है यहां से अर्थिंग जाती है और फिंग जाने जैसे जाती है तो तब ही हमारा वहां से लाइट जलती है वह दिखाता भी में आपको जब तक एक बर स्टार्ट देखांगो में आपको उपर लिए मीटर में यह देखा दोस्तों यह इको लाइट जल रही है यहां पर और मैं नीचे से तारट आऊँगा यहां लेगा जैसे मैं यहां से यह सोकेट निकाल लूँगा यहां निकाल दी अब वहां से देखो दोस्तों यह लाइट हमारी बंद होगी और मैं यहां से लगाता हूं सोकेट यह देखो इसने का ब्र île侏 ओर करेंगे देखो देखो ऊपर यह देखो सिकनल के जो को तो शिद्ध में जकिन ले टांपय और यहां पर यह जो वुमाय को यह तोन पाई कहल दो यह जो मस फीट यह जो को के फिल इसाब में लेंट है यह को की से के लुफय कोgeben अगर यह निकाल भी दें तो भी वह मारे स्कुटी स्टाट रही कोई दिक्कत नहीं है और जो इक और पावर की लाइट निहीं जागी कि यहां से अर्थिंग की पलस तो वहीं से मिलता है स्विच से अर्थिंग की जो सिंग्ल जाता Україंट्स तो यह हमारा system हो गया तो दोस्तो उस तार का क्कलियर हो गया संटलोस के अधा है फसक्ट सार कशा है यह भायर जो तो फ्हारी यह संटी वायर ठीका रिद्ट अब będzie के अब सब्सक्ट करेंब happier हलीज थरा पमेंग पान्डिंग उडरीज नेक्स्ट विडियू बता हुंगा आप वह इसमारे सारे बार इसमें कलिर हो गया है है यह दोस्तों हो गया है कई बार एसमें जो फोल्ट आता है बताई नहीं पहले पह перाव चेज कि आगा से यह अग्र एक तार कोई सब्सक्रानक हो गया अगर एक ब्रेक करके दिनक MOR चाओ मैं और कर दो अब यह हमारे चलू है माले सब्सक्राइब कोई भी कार्बन आ गया इसमें नीच लिए अन्य दिख लिया हुआ जो ना यहां से यह मोरजो जोएंट है यहाँ दिखरा आफको आता है 90 परसेंट जो मारे स्कूटीं फोल्ट आता ही ही से एता फेंट से बैटरी का इसे एक और थीक है तो इसमें एक भी वायर हमारा कई बार यह यह आपे एक तार भी अगर ओगया कि जैसे मेनने कााट दिते करद आपान बडीक हो गया अब देखते हैं इसमें कुण सा सर्कुट काम करेगा है Oke कुछ दोस्तों कि इसमें हमने मेंने ने टार काट दिया है मतलत तो बुर्ए हो गया incent श्राइगी और अव दोस्त पार अमरे चेह ले गया है क्यों चेह ले गया है मैं बताता हूं क्लेंद्स यह यह यहां से गया कट रहुने करन अमार से यह रेड़ वायर है यह अ का साथ आम हिए यह OneNagradio को गाए ऑट India इसको करता है जो एक छось समस्जोन करते हैं नोज को करते हैं तो अचान को यह द छिर मेंकिन को पैसिस तरी छाट पार ब्लेटरी को नहीं वाले इसका राण से हमारा स्पार्ग निया रहा उए अदना है र olur तर यहां कोई स्टेज आगी आपको तो उसमें कैसे चेक करेंगे अगर हमारी लाइटिंग सारी चल रही है लाइटिंग खाली स्पार अभी समें देखो लाइटिंग सारी आ रही है लाइट रही है इंडिकेटर इंडिकेटर सब काम कर रहे हैं तो इस स्टेज में आपने क्या करना है यहां से यहां, यहां to है काम कर लो जो पलस के तार, इंकोये अपासूरी अपसों मैच करदो क्योंकि दूसरी तार में acja ही अगर यह तार अंदर इसको अपसों मिला देंगे इन दोनों तारों को मिला देंगे यहां से के तब यहां कि यहां पर कि इसमें वोल्ट देने हैं मैं दो इस के लिए उसके लिए यहां के लिए उपर देखां कि यह जुगाड बरता रहां दोस्तों अभी ऐसा सोचो भी अगर प्रोसीजर अगर हमारा इतार बरेकिज हो जाता है उस केस में बता रहा हूं आपको वही क्या क्या करना है ठीक है कि इन तोरों इन तारों को आपसे मैच कर दो तब भी वोल्ट आ जाएंगा फ्रेंड्स कि जो हमारा ओरेंज है ओरेंज को और जो टी से यूनिट का यह तार है इसको आपस में मिला दोगे तब भी हमारा करन्ट आ जाएगा ठीक है अगर ऐसा भी निकरना चाहते हैं आप यहां से ब्रेक हो गया तो मैं सिधा वह बताता हूं आपको जो आज को मेरे को पता है हमार कि यहां लिया मैं दोसों बहुती है मतलब यहां पर टेप होती है मिश्चेद्गले को देटे में अधर कुम चलिए तो इसको कु । ऑन्य नहीं होती है अल्यां काट लेंगे यह को एंटलोंग से युउक है टो इसको हम तार जोढ़ों भी अबलेको रेड ने्स जो हमारा इसको प्लस नहीं मिल रहे है अगर हम इसको ऐसे जोड़ देंगे यहां पर यह देखो अब हमने जो शोकेट थी अब चेक करते हम करंट स्पार यहां पर दोस्तों यह दधा मन फाल्ट बताया है यह वायर है इस बारे में आज यह खोल लिए उसके बाद ही पता चल पाया है मेरे इस में एक सोकेट होती है और यह तार किस चीजगा होता है तो यह एक सुपेर इस ने दे रखी है यह जो चार्जर लगा होता है बाइक उसमें स्कूटी में साइद उसकी कंपनी दवा रखी है और दोस्तों को चेक करने का सबसे असान तरीका है अगर यहां पर 12 वोट नहीं आ रहे हैं आपने बारी बाद में चेक कर नहीं है और लेके हमारा जो बलेक रेड़ है इसमें जोड़ देंगे तो जोडने के बाद अगर मारा वारिंग का फाल्ट हुआ और हमारे जो ओम आ रही है इसमें ओम आ रहे हैं तो हमारा स्पार्क आजएगा फ्रेंड्स हाँ अगर आपकी टीसे यूनिट खराब है अरे यह इंग कुछने पर देता हूं दूसरा और इस केस में तो अगरमाल बाते बंद हो गया ठीकिग दनो मिले दोनमने अपरेकह ब्राइयको यह फिर एक वायर डालना पड़ेगा बैटरी से, जो बैटरी के एक तार यहीं से लेका है, हमारे जो फ्यूज वायर से यहां से एक तार लेंगे, एक तार डालते हुए हमने हंडल लोक तक, जो हंडल के वायर पर लाल है, यह लाल वायर पर डालना पड़ेगा फ्रेंट्स, जो लाल तार हमारी यह दौनों में बैटर्य यहा में यह अठर्च यह दिखा देता हूं आपको ठीक है अगर जे दोन्यों तार आई हुई हैं मैं अब दूकर बता देता हूं थाहिए उनका बैटरी से यह अपस में यहां तो नहीं कर रखी है तो अमारी कई बार यह तार कूट गी तब धिक्कत होगी यह तार टूट गी चारजर की तार अगर कई वारे चारजर टूट गी जो पिछे से बैक साइड में तो उस केस में क्या होगा वो भी दिखाता हूं आपको कि हमारे जो जूपिटर स्कूट्री है दोस्तों सबसे ज्यादा फाल्ट आता है इस वायर से कम से महीने में दो तिन केस तब आपके पास भी आते होंगे तो कमेंट करके जो बताएं आते एक नियाते मेरे पास तो बहुत आते हैं फ्रेंड्स जूपिटर है विग गो है यह जैस स्कूटी है महीने में तीन-चार के साथ जाते हैं वहीं जिसमें वारिंग का फाल्ट है स्पार्क जाने का यह फाल्ट कंपनी नहीं मतलब यहाँ पर कोई अच्छा दा सलूशन नहीं दिया वारिंग का बहुत ज्यादा फाल्ट होता है तो दोस्तों हमारे यह रेड़ वायर है एक जो चार्जर की और बैटरी की से होती है तो एक तार मैं को कट कर दिया है क्योंकि यहां पर कोई साथी तार कट हो जटा है तो उस मैं चारा हूं आपको कुण सा तार कट होने से क्या एफेक्ट आएगा वह मैं अबताता हूं चारजर का तार है और यूनिट का यह अटा दिया है अब स्कूर्टी हमारी स्टार्ट है सारी चीज़ें है पर जैसे हमारी बैटरी डिस्चार्ज होगी बैटरी हमारी हमारी डिस्चार्ज हो जाएगी तो स्कूर्टी बंद हो जाएगी तो ऐसे केस में अगर आपको देख हां आटे हैं अपको यह नहीं में फिर नहीं जूड़ेंगे अजो यह तो यह वंड़ न है बद कम टेसे दिसके सबस्ट करें मतब बेटरी तो यहां पार जोड द समय इसकने के बाद अजना में तार दोस्तों आप सी जोड़ रहा हूं और को दोस्तों कई बर क्या होता है जैसे यह नहीं है तार टाली यह बंद होने इसकूटी कई बर स्कूटी हमारे पास इस लेवल में वाथ यह ना था हमारे पास जैसे स्विच आओन करूगे आप कि इन तार अदोस्तों यहां पे रिले के यहां से यह तार आता है यह तार हमारा प्रेकेज होता है थिक हैं अगर यही टारत डिस्कनेक्ट होगी हमारा आगे एंडलोक से यहां से यह टारक से तर डिस्कनेक्ट हगा तो हमारे स्कूती बन dispens के रूख से हब और के इस में आप कही करना है यहां पे एक ठार लो तार से मैंने कनेक्ट करके और सीधा मैंने उस टेम ये खोली नहीं थी मैं जोड देता हूं आपसी और ये जो एंडलोक के तार है मैं यहां पर जोड़ दो या रेड़ वायर है रेड़ वायर को आप एक खटाइभी कर दो तब भी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है दोस्तों यह यहां यहां से एक तार डाल देंगे बैटरी वहां से तो हमारा जो सब सब सबस्टाट हो जाए है दोस्तों तो दोस्तों यह हमारा पूरा सिष्ट्रम इंगिशन का हो गया पंशर के बारे में बता जिया हमने सारजिंग को almost वता जस्ते हैं क्या फोल्ट आता है यह मैंने वीडियो स्टार्टिंग में गया हुए जिसमें आते हैं एसी वोल्ट ठीक है यह कई बर क्या होता है यहां पर वोल्ट नहीं आ रहे तो हमने क्वाइल प्रेट फोल नहीं पड़ेगी अंदर से वोल्ट नहीं आने को अगर यहां पर जो यह सरकिट है ठीक है टो इसमें से जो मारा वाईत और रेड थार होता है यह होता चारजींग हम अंदर से दो क्वाइले मूती है ठीक है अर यह होता अर्थ की अर्ट होती है यह हैं पहलए अगर एक अंदर से करेंट नहीं आ रहे हैं तब भी हमारी प्रोल्म होगी तब ही उम्हारी जो बैटरी चार्जनिये होगी है अम्हारी स्कूटी बंदो भी तो अमने में करन्ट जूर चेक करना है यहां पर वह अमारे आसी वोल्ट हर एक नहीं आ रहे ठीक है तो अब चेक करेंगे हम इसके वोल्ट अंदर से चार्जिंग और लाइटिंग के कितने वोल्ट आते हैं सबसे पहले चेक करेंगे हम चार्जिंग के ठीक है तो यह देखो दोस्तों पंदरासो आर्पीम के अंदर यह 19-20 वोल्ट के राउंड आ रहे हैं कि इतने आते हैं क्योंकि मation में ज्यादा वोल्ट फूंस ओढ़ दोस्तों दूसरी जो पीन है उसमें चेक करते हैं वोल्ट कितने होते हैं उसमें आते हैं दोस्तो 14-15 वोल्ट के राउंड यह देखो फ्रेंट्स यह भी मिल्टी मिट्र उजाएगा इनकेस में अंदर से ताट उटा होता है तो यहां पर स्पार्क नहीं आएगा या उसमें सोल्डेंग विटू जाती है अंदर से दोस्तों अगर आपके पास मल्टी म के इसको एक सब्सक्रीट सिठ को आप कारपिटर नहीं तो आप आप ज़्यान रखना तो हम आज आख पड़ी तो दोस्तो ये वीडियो आपको कैसी लगी जुरूर बताएं कमेंट करें अगर आपके पास भी जीज़े फोल्ट आते हैं तो जो कमेंट करें और अपने दो मेकैनिक भाई हैं उसमें ज्याद ज्यादा सेर करें क्योंकि इसमें वीडियो के अंदर मैंने पूरा सर्किट जो आपना इगनेशन का है ठीक है यह पूरा समझाया होगा यह एक चार्जिंग का भी कवर कराख है और वीडियो को लाइक जो करें दौस्तों क्योंकि हर वीडियो बनाने हैं बहुत टाइम लगता है यह बनाई है क्योंकि जो बारे मेकानिक को कमेंट आते बार-बार की प्र आदे मातरम